असलाम अलेकुम रहमतुल्लाई वरकातू इत्तिहाद नूल में आप सभी का खेर मगदम हैं आखिर हम कहां हैं क्या अब भी होश के नाकून नहीं ले जाएंगे बहुत ही गमजदा दिल के साथ आज का मजमून कहने की जुरत कर रहा हैं यकीनल को इस बात को माने या न माने पर हमारा इत्त्याद ही अमघी जंदा रहने की जमानत कह सकतें इसलेकि इत्त्याद जिंदगे और इंतिशार मौत हैं पर क्या आज भी हमने अलग-अलग जमातों मसलकों में फिरकों में बटने के काम को जारी नहीं रखा है क्योंकि हम आज भी एक प्लैटफॉर्म पर नजर नहीं आते हैं मसलक जमात इसले बने ताकि आसानी के साथ दीन पर हम अमल कर सके हैं मैं कोई इलमी दानी श्वर नहीं हूँ लेकिन इतना जरूर समझ चुका हूँ कि कल में की बनियात पर ही मुत्तहिद होकर हालात का मुकाबला करेंगे तो आने वाली नसलों की हिफाज़त कर पाएंगे भले आज का मुजू कुछ लोगों को अच्छा ना लगे क्योंकि इस दिसमबर महिने में हमने कहीं जगापर मसलकों की बुनियात पर इस्तमाद को पा रहे हाल ही मैं कि इजलास में किसी आली ने दीन को ये कहते हुए सुना था कि अपने मसलक को छोड़ो मत दूसरे मसलक को मिल रहे हैं मुझे ऐसा लगता है कि अलग अलग इसलासों को मनककत करने के बजाए एक मकसद के तहरे जमा होते तो और भी अच्छा होता भूपाल में एक बड़ा इस्तमा हो रहा है तो बंबाई में दूसरी जमाद का ने लास हो रहा है मतला हम किस तरह से बटे वे हैं ती इन तरफ तीन अलग अलग लेकिन कलमी की बुनियाद पर हम अपनी ही बात को सही ठेराने की कोशिश कर रहे हैं यकिनां जिस भी महफिल में अल्ला और उसके रसूल का जिक्र होता है वहां फरेश्टे गेर लेते हैं पर उम्मत के दहकते मसाइल पर एक होकर कोई मनसुब अबंदी पर सरों को जोड़ लेते तो ज्यादा बेहतर होता है इसा लगता है यह कहां तक सभी होई मुझे तो मालूम नहीं है क्योंके बड़ी बड़ी जमाते हैं और उनके उल्मा उनके रहनुमा लाखों लोगों को जमा कर रहे हो तो शायद उन्होंने बेहतर ही सोचा होगा पर साथ में यह और भी अच्छा होता है कि तमाम जमातों के लाखों लोग महस कलमें तयबा की बनियात पर एक होकर अपनी कुवत का मुझारा करते तो फिरकापरस्तों पर और भी जादा आसर अंदाज हो जाते हैं खैर आज इस बात का तसकरा इसले करना पड़ रहा है क्योंके कुछ और लोग हैं जिनका हमारे दीन इमान से कुछ भी लेना देना नहीं है लेकिन वो फिरकापरस्तों के खिलाब कमर बसता हैं और वो कोई मामुली लोग नहीं है भारत के अहम इल्मिदानी शरों ने आज वजिर आजम मोदी वजिर दाखरा मिश्या को खत लिकर मुल्क में बढ़ती नफरत मुसल्मानों इसायों और अकलियतों पर होरे हमलों पर फिक्र का इसहार करते वे इन इशारा भी दिया इस खत पर दस्तकत करने वाले में तक्रीबन सौ लोग हैं उसमें अहम जो है एंसी सक्सेना भारत के प्लाइनिंग कमिशन के साविक सेक्रेटरी नजीब जंग देहली के साविक लेटरनेंट कवर्नर शू मुखर्ज बरतानिया में हिंदुस्तान के साविक गवर्नर अमीद पांडे हुकुमत में बाइनुर रियासती कॉंसिल के साविक सेक्रेटरी या स्वा के लिए और फिरकापरस्तों के खिलाब कुछ लोग सरगर्म है भारत के तमाम इल्में माहिरीन ने साभी का अलाफसरान ने मोदी हुकूमत को एक तरक इशारा दिया कि मुल्क के मुझुद हालात में इंतिहा कि नफरत हिंदू-मुस्लिम दूरियान देश के लिए नुकसान है और इस पर तवज्यों फर्माएं कुछ ने तो मुल्क में जल्द खाना जेंगी की तरफ इशारा भी किया है साभी कफसरान के वफ्द ने लिखाए के बटवारे के बाद मुल्क मजभी तशद्दूत के शोड़ों में जलावा देखा गया लेकिन पिछले 10 सालों में जो इलजाम में पुलीस नौजवानों को धमकाने या पीटने की वारदातों से इसकी शुरुआत हुई फिर वही बेगुना लोगों की लिंचिंग में बदल या इसके बाद साब तोर से नसलकशी के इरादे से इस्लामफोबिया नफरत बरे वयाना दिये गए हाल ही के दिनों में मुसलिम ताजीरों कारबारियों को दुकान और रिश्टोरेंट्स का हाथ समाजी बाइकॉट के एलानात खुले मंचों से किये गए और वजरात की इशारे पर एकजाली मुकामी इंतजामिया की कैदत में मुसलिम घरों को बेरेमी से बुल्डोज किया गया लिहाजा ख सदी के सुफी खाजा गरीब नावाज की दरगा के नीचे मंदीन होनी के अरदात को अदालत की जानिव से मंजूर करना तसवर से बाहर है आखर में वजिर आजम मोदी और वजिर दाखला से मांग की गई है कि मरकजी सतह पर तमाम मजाहिब के लोगों को बुला कर मुलक मे भाई चारा आपसी इत्याद को मजबूत करने के लिए इजलास तरफ किया जाए वाकर यह इसे दोर में सरानी एकदाम कह सकते हैं एक ऐसी तहरीक जिसमें मुलक के बड़े-बड़े इलमीदार इश्वर आलाप सरान जिसमें अकसर गैर मुस्लिम है ये बात काबिल्यत तो जो है वजिर आजम को अरदाद के साथ इशारा भी दे रहें सभी जानते हैं कि फिलाल मुसल्मान ही तो निशाने पर हैं पर क्या मुसल्मान इन तमाम बातों से आगा भी है और अगर आगा है तो बजाए अपसी इत्याद के मसलक की बुनियाद पर इजलासों को छोड़ कर एक प्लाटफॉर्म पर क्यों जमान ही हो पर दिगर मजाहिब के लोग जिनका किसी तरह का इमारी रिष्टा हम से नहीं है लेकिन मुल्क में भाईचारा कायव रहें इसके लिए पेश कदमी कर रहें पर हम हैं कि आज भी बड़े-बड़े जलास सिर्फ मसलक जमान की बुन करणों रुपय खर्चा करके लगों को जमा रहें इसलामी त्याद के खातिर यह इस्तमाद क्यों नहीं हुआ करते क्या आज भी हमारे दिलों में एक दूसरे को लेकर के ना बुग्स कपट है फिर हम यह क्यों नहीं होते क्यों आज भी अलग-अलग पैंडाल बनाकर मसलको को फरोग देना है वैसे भी बहुत देर हो चुकी है बहुत कुछ हमने खो दिया है और जो बचा है उसे भी छीनने की कोशिद चारी है आज की ही खबर ली जाए तो आज भारत के कहीं शहरों में बांगलादीशी हिंदूओं पर हमलों को लेकर आतजाज किये गए बजाई ही रहे है इतजाज बंगलादीशीों के खलाप नजर तो आते है लेकिन उसके बहाने मुकामी मुसल्मानों को निशाना बनाए जाता रहा हमने इससे पहले भी इस तरह की वारत आते देखी है और इसी के साथ मतुर अकाशी को लेकर भी आजाए इतजाज किये गए कहीं शहरो मसला काम कर रही है होता रहे लेकिन पिछले 50-60 सालों से तो यही करते आए अब एक होकर मुतहिद होकर आने वाले हालात का मुकाबला करने के लिए आवाज को बुलंद करे मैं किसी पर तंज करना नहीं चाहता लेकिन दिसंबर के पहले अपते में अलग-अलग मसलकों जमा भी है हर्मिपाक भी अल्लाभी कुरान भी एक कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसल्मान भी एक फिरकाबंदी है कहीं और कहीं जाते हैं क्या जमाने में पनपनी की यही बातें आज का मुझण कैसा लगा जरूर कमेंट करें एत्याद में देखने को यह शुक्रिया अलाह झाल झाल